Everyone wants to have a perfect love story, but do perfect love stories really exist? Hey everyone, welcome to Spel B. तो आज हम बात करेंगे Jennifer Wingate के बार में. So, 35-year-old Jennifer Wingate has made this amazing career for herself. But do you know कि Jennifer ने 12-सल की उमर से काम करना शुरू कर दिया था? This means उन्हें इस इंडेस्ट्री में अभी 23 years हो गय है. और ये 23 years के जोर्नी में उन्होंने काफी amazing decisions लिये है. But एक ऐसा गलर decision लिया Jennifer ने, जो इनवे उस वक्त पे उनके career को भारी पढ़ने वाला था. तो हुआ गया कि Jennifer ने अपनी career में काफी बड़ी-बड़ी serials किये है. जैसे की कसोती जिंदगी के सरसोती चंद्रद और बेहद. But एक ऐसा serial था जिन्होंने उनकी life बदल दी. जो था दिल मिल गए. दिल मिल गए डॉक्टर्स के ओपर एक serial था and mainly एक romantic genre का serial था. और इजनल ये शोव 2007 को एयर हुआ था and इसके lead उस time पे थे करन सिंग ग्रोवर और शिल्पा आनन. But दो साल बाद शिल्पा आनन ने शोव कुट करने का decision डिया. जिसके बाद 2009 में Jennifer ने शो में आजरी तिमा एंट्री ले ली. And this was the first time when Jennifer और करन सिंग ग्रोवर मेट. श्रद्दा निकम बट वो शादी टिक नहीं पाई. And 10 माइनों के बाद 2009 के दोरान करन अन श्रद्दा ने डिवोस ले लिया. कहां जाता है कि करन अन जेनिफर की on-screen chemistry कही न कहीं वो डिवोस का एक reason थी. And Jennifer के साथ on-screen romantic scenes करते करते सच में करन सिंग रोवर fell in love with her. And दोनों फिर officially एक दूसरे को date करने लगे. 2010 के साल में Jennifer and Karen एक power couple थे. Award shows हो या events हो दोनों एक दूसरे के लिए अपना affection भर-बर के दिखाते थे. फिर relationship चालो होने के एक साल बाद ही 2010 में दिल मिल गए शो को बंद करने का decision लिया गया. दब सबको लगा कि शो के बाद Jennifer and Karen का भी break up हो जाएगा. बट ऐसा नहीं हुआ. Almost 3 साल तक दोनों ने एक दूसरे को date किया. And फिर 2012 में शादी करने का decision इनोंने ले लिया. ये करन सिंग रोवर की दूसरी शादी थी. And on the other hand, Jennifer was madly in love with him. बिकाज वो उनका इन वे पहला प्यार था. But problem तब शुरू हुआ, जब दिल मिल गए शो बनने के बाद, Jennifer अपने टेलिविजन करियर में काफी अच्छा कर रही थी. 2013 के साल में इवन Jennifer को सरस्वचे चंद्र में जो उन्होंने रोल निबाया था, उसके लिए Best Actress का Award भी मिला. तो उस टाइम तक वो टॉप की टेलिविजन अक्रेस बन गई थी. But वो ही दूसरी तरफ करन का टेलिविजन करियर दिल मिल गए के बाद कुछ खास नहीं चल रहा था. इस वज़े से he was trying to enter Bollywood, और उसी दौरान उन्हें एक फिल्म मिली, Named As Alone, जो 2015 में रिलीज होने वाली थी, बर 2014 से उसकी shooting शुरू हो गई थी. और इसी दौरान करन मेट विपाशा बासू. काम के बहाने से दोनों काफी बार साथ में spot के गए. फिर अचानक से ये खबर आई कि करन वस cheating on Jennifer, and he is dating विपाशा बासू. ये सब चीजों को पहले तो करन ने rumors बताया, and बोला कि विपाशा is just a co-actor. पर इन अवे, जब 2014 में ही Jennifer और करन का divorce लेने का decision बाहर आया, तब लोगों को ये लगा कि कही न कही ये rumor सच था. बोला काफे जल्दी move on हो गए, बट जो divorce का face था, वो Jennifer के लिए काफे मुश्किल था. क्योंकि उनका रिश्टा अलमस्ट पास सलका था, तो आफटर divorce, Jennifer ने एक break लेने का decision लिया टेलिविजन इंडस्री से. और 2014 में जो एक बड़ा सीरियल वो कर रही थी, named as Saraswati Chandra, वो भी offer चला गया, जिसके बाद उन्होंने as lead actor किसी दूसरे सीरियल में काम करना पसंद नहीं किया. तो लोगों को ये लगने लगा कि Jennifer divorce के बाद wants to quit the glamour industry, और ये भी कहा जाता है कि emotionally वापस stable होने के लिए Jennifer ने ये break लिया, so this was very saddening, but the diva made a very strong comeback as Maya in Bayhat, ये 2016 की बाद है, काफी लंबे break के बाद Jennifer फिर से TV पे दिखाई दिने लगी, and she looked amazing, उनकी popularity peak पे थी, Maya का character was loved by everyone, और ये भ साफी पसंद आ गई थी, but Jennifer फिर से किसी पे trust करके एक नया रिष्टा शुरू करने के लिए ready नहीं थी, जिसके वज़े से खुशाल और Jennifer उन्होंने अपने feelings को आगे push नहीं किया, 2014 के divorce के बाद से Jennifer के link-up rumors हाला के एक-दो रहे है, but mostly Jennifer ने ये clarify कर दिया है, that she is single now, and she is busy with her work, surely पहले उनके पहले रिष्टे में जो उन्हें धोका मिला था, उसके चलते she has changed a bit, she has her guard up, and शायदी फिर से वो किसी पे इतना ज्यादा trust कर पाईगी, जब करन ने Jennifer को छोड़ा था, तब लोगोंने ये कहा था, कि Bollywood में और successful होने के लिए, he is marrying Bipasha Basu, but आज के दाइम पे, कर सिंग्रोवर has returned to TV industry, and in a way, उनकी ex-wife Jennifer Wingate is far more successful than Karan and Bipasha both, हाँ, we shouldn't compare anyone, but here we are just comparing the numbers in terms of popularity, Jennifer Wingate is of course today doing amazing serials, web series and shows, she is a very big name in the industry, and 23 years के career में, she has grown immensely, so that's it for this video, आप इस बार में क्या सोचते है, कि Jennifer and Karan के रिष्टे के बार में आपका क्या ओपीनियन है, यह में कमें सेक्शन में बताइ और यह वीडियो अच्छी लगी हो, तो इससे like and share करें, और ऐसे और updates के लिए चान को प्लीज सब्सक्राइब करें, thank you